सो फाइनली गाइज ये Green Screen आ चुकी है। अब आप अपने Computics lab YouTube technical channel पे जो है Green Screen का मज़ा ले सकते हैं, जहां पे आप देख सकते हैं कि जो Green Screen के इस्तेमाल से एक्चुअली होगा क्या कि मैं जो कुछ भी लेक्चर दूंगा, अभी तक जो है फेस कैम वीडियो मैं नहीं बना रहा था। इसका ये रीज़न था कि हमारे पास जो है प्रॉपर यूट्यूब सेटअप नहीं थी, जिसके कारण मैं background में कुछ अच्छा लगा सकूँ। और अभी जो है मैं फ़िलहाल घर से सारा वीडियो शूट कर रहा हूँ। ओके, तो ये Green Screen मैंने परचेज करी है अमेजोन से, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं कि अगर आप एक यूट्यूबर हैं या एक वीडियो इन्फ्लुएंसर हैं जिसके माध्यम से आप जो है ऑनलाइन बहुत सारे वर्क को डन करते हैं, अपने अपने वीडियो को परफॉर्म करते हैं, एक अच्छे लेवल पे ले जाते हैं, ताकि background में जो है बहुत सारी जो इमेज है वो आप चेंज कर सकें। ये Green Screen जो है मैंने अमेजोन से जो ली है वो मुझे लगभग 500 के अप्रॉक्स लगी है इसकी कॉस्टिंग। लेकिन इस Green Screen के माध्यम से मैं आपको और भी अच्छे ढंग से प्रेजेंटेशन दे सकता हूँ। और देख सकते हैं कि अभी जो है वो मेरी थोड़ी सी शैडो जो है Green Screen पे बन रही है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि ये शैडो क्यों बन रही है और जब आप Green Screen का इस्तेमाल करें तो शैडो नहीं बनना चाहिए आपके Green Screen के ऊपर। अगर शैडो बन रही है तो आप जो Green Screen को हटाना चाहेंगे और background में कुछ चेंज करना चाहेंगे तो उसमें कई सारी जो है दिक्कतें आती हैं। तो इसमें लाइटिंग की जो है बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, इसीलिए आपको Green Screen रूम में लाइटिंग का खासा ध्यान रखना पड़ता है कि ताकि ये शैडो ना बने। जो आप शैडो अभी देख रहे हैं, अगर मैं थोड़ा सा दूर आऊँ तो आप देख सकते हैं कि शैडो जो है वो कम पड़ रही है। इसका क्या रीज़न है ये मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ और इस शैडो को कैसे दूर करें। तो आइए देखते हैं इस Green Screen का अनबॉक्सिंग, ताकि मैं आपके लिए background में कुछ यूं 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 background को चेंज कर सकूं और आपके लिए और भी अच्छे ढंग से वीडियो बना सकूं। आइए देखते हैं green screen unboxing. Thank you.
So finally guys, green screen के अनबॉक्सिंग वीडियो ज़रूर देखिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, ये मैं अमेज़ॉन से परचेज किया हूँ। सिंपली आप इसमें कैंची का इस्तेमाल ना करें, चाकू का इस्तेमाल ना करें, ब्लेड का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो हो सकता है कि आपकी जो Green Screen है वो नुकसान पहुंचे उसे। ओके, सिंपल शब्दों में कहूँ तो आप खुद भी समझ सकते हैं, ये एक कपड़ा है। अगर आप कैंची, ब्लेड और चाकू का इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है कि आपकी Green Screen फट जाए, कट जाए। तो Hanumex की तरफ से ये Green Screen मैं परचेज किया हूँ और Hanumex काफ़ी अच्छी ब्रांड मानी जाती है Green Screen के रूप में और इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बहुत ही सॉफ्ट ये Green Screen है। हालांकि ग्रीन तो मैं नहीं कहूँगा, मैं इसे पैरोट ग्रीन कहूँगा तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि क्योंकि वीडियो में हो सकता है कि कलर आपको डिफरेंट नज़र आए, लेकिन ये पैरोट ग्रीन कलर की होती है ये जो थ्रेड आप देख रहे हैं बिल्कुल ही सही क्वालिटी की है। ये देखिए नॉर्मल Green Screen है। ये नॉर्मल ग्रीन कपड़ा अगर आप मार्केट से ख़रीदते हैं तो ये काफ़ी नुकसान पहुंचती है जब आप background को हटाते हैं, बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसलिए मैं आपको कहूँगा कि आप ऑर्डिनरी Green Screen ना खरीदें। अगर आप Hanumex के तरफ से जो Green Screen आती है उसे आप यूज करें तो काफ़ी अच्छी है। ट्रांसपेरेंट जो है ये Green Screen होती है, थोड़ी बहुत आपको ट्रांसपेरेंट लग रही होगी, लेकिन मैं जो Green Screen यूज कर रहा हूँ ये वाली, इसे मैं Double round करके मैं Green Screen यूज कर रहा हूं ताकि जो है ट्रांसपेरेंट इफेक्ट बिल्कुल ख़त्म हो जाए। थ्रेड और बिल्ड क्वालिटी जो है बहुत अच्छी है, स्टिचेबल है ये और काफ़ी वेटेड है ये Green Screen. जब आप इसे हैंग करेंगे गोल्डन पाइप के ऊपर, जो मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, तो ये काफ़ी जो है आसानी से हैंग हो जाती है और स्ट्रेट हो जाती है। ओके, जो नॉर्मल Green Screen होती है वो जल्दी से स्ट्रेट नहीं होती है, तो आपको स्ट्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। लोअर में कुछ आपको वाइट कलर की पट्टी नज़र आती है, लेकिन इसकी जो स्टिच क्वालिटी है ये भी काफ़ी शानदार है, क्योंकि कोई भी थ्रेड जो है वो जल्दी ना निकले, तो इसकी स्टिचिंग यानी स्टिच क्वालिटी भी जो है मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये मैं जो आपको बता रहा था कि मैं गोल्डन पाइप के ऊपर इसे मैं हैंग करने वाला हूँ, तो यहाँ पे कुछ ब्रैकेट्स जो मुझे गोल्डन पाइप के साथ मुझे मिल गए और काफ़ी ये सूट करता है, काफ़ी मैच कर जाती है गोल्डन पाइप के ऊपर। <laughs> मेटेलिक गोल्डन पाइप है दोस्तों। इसे इसके ऊपर जब मैं Green Screen माउंट करूंगा तो काफ़ी अच्छे से जो है वो फ्लेक्सिबल रूप से आ, आसानी से जो है वो माउंट हो जाती है, बहुत ही शानदार लुक देती है। गोल्डन पाइप के ऊपर मैं ये पसंद किया हूँ, हालांकि आप कोई सा भी पाइप इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको ये खासा ध्यान रखना है कि Green Screen जो है वो आप Hanumex का ख़रीदे तो ज़्यादा अच्छा होगा। पैरोट ग्रीन कलर की है ये। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गोल्डन पाइप है और ये लगभग कह सकते हैं कि आठ से नौ फीट की पाइप है और Golden Brackets के साथ मैं इसे माउंट किया हूँ। काफ़ी शानदार लुक देती है ये। आ, इसके ऊपर जब मैं आपको इस screen golden sorry green screen mount करके दिखाऊंगा तो काफ़ी शानदार लुक नज़र आने वाली है। आसानी से आप background को हटा सकते हैं। ये कुछ इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं कि आपको भी Green Screen अगर आपको यूज करने हैं तो कुछ इस तरीके से माउंट करने हैं पाइप को और उसके ऊपर आपको Green Screen माउंट करने हैं। देख सकते हैं ठीक गोल्डन पाइप के ऊपर जो है एक एलईडी बल्ब लगी हुई है और ठीक मेरे रूफ में आप देखिए ऊपर एलईडी लाइट लगी हुई है। एलईडी बल्ब और एलईडी लाइट दोनों का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। जो एलईडी लाइट है वो मेरे मेरे ऊपर पड़े ताकि मुझे background हटाने में कोई दिक्कत ना आए, मेरे फेस के ऊपर कोई भी जो है प्रॉब्लम ना आए। और ठीक आप बल्ब देख सकते हैं पाइप के ऊपर, वो हमारे Green Screen को background हटाने में काफ़ी मदद मिलती है। और यहाँ देखिए अगर हम वीडियो के अकॉर्डिंग बात करें तो वो मेरे लेफ्ट साइड में भी जो है एलईडी बल्ब लगी हुई है। सारी बल्ब और लाइट जो है वो 40 वाट का मैं यूज कर रहा हूँ। 40 वाट जो है आप बल्ब का इस्तेमाल करें जो काफ़ी रोशनी देती है एलईडी बल्ब का, ओके। और मेरे राइट साइड में जो है बल्ब नहीं लगी हुई थी वीडियो के अकॉर्डिंग, जिसके कारण जो है पर्दे पे जो है शैडो आपको नज़र आ रही थी। यहाँ पे देखिए सामने फेस के ऊपर लाइट पड़ने के लिए मैं ये एक और एलईडी लाइट का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो वीडियो में आप टोटल चार लाइट देख रहे हैं और चारों लाइट जो है कोई मेरे फेस पे तो कोई मेरे लेफ्ट साइड में, कोई मेरे सर के ऊपर तो कोई मेरे ग्रीन पर्दे के ठीक ऊपर। इस तरह से जो है आपको लाइटिंग को सेट करना पड़ता है। और हमारे राइट साइड में कोई भी लाइट नहीं लगी हुई है, जिसके कारण लेफ्ट वाले बल्ब की जो है शैडो बन रही थी Green Screen के ऊपर, जो कि नहीं बननी चाहिए दोस्तों। तो मैं आपको दिखाने के लिए ये सब करके दिखा रहा था। तो यहाँ पे देखिए कि Green Screen आपको कुछ इस तरीके से माउंट करने हैं। मैं हालांकि डबल, Double round करके इसे मैं यूज कर रहा हूँ, क्योंकि, क्योंकि आप देखे होंगे कि जो Green Screen hanumex की है वो थोड़ी ट्रांसपेरेंट है, स्टिचेबल है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जिसका आप आसानी से background ये हटा देती है। तो इसे आपको कुछ इस तरीके से माउंट करना है अपने गोल्डन पाइप के ऊपर, या आप जो भी पाइप खरीदे। मैं गोल्डन पाइप या जो ब्रैकेट्स यूज कर रहा हूँ, मुझे अगर अमेजोन के ऊपर मिला, क्योंकि मैं इसे ऑफलाइन मार्केट से लिया हूँ, और अगर मुझे लिंक मिला तो मैं ज़रूर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो Green Screen कुछ इस तरीके से जो है आपको माउंट करने हैं, और जब आप इसे माउंट कर लेंगे तो आपको आस, जब आप वीडियो शूट करेंगे तो इस Green Screen को सिंपली आपको बस हैंग कर देने हैं और काफ़ी अच्छे ढंग से आपको जो है हैंग करने हैं। इसके Green Screen के ऊपर कहीं भी रिंकल्स ना हो, बेंट ना हो, कहीं पे आपको कह सकते हैं उसे कि कहीं पे भी ग्रीन जो स्क्रीन है वो मुड़ी हुई नहीं हो। अगर आप Green Screen को रिंकल्स फ्री रखते हैं, बेंट फ्री रखते हैं, पूरी तरह से स्ट्रेट रखते हैं, यानी आपको दोनों साइड से जो है क्लिप लगाने पड़ते हैं। मैं अभी इस वीडियो में नहीं लगाया हूं, लेकिन दोनों कॉर्नर पे आप अगर क्लिप लगाए तो इस Green Screen को काफ़ी स्ट्रेट रखने होते हैं। जो आप देख सकते हैं कि कुछ पैचेज आपको नज़र आ रहे हैं हमारे Green Screen के ऊपर। जानबूझकर मैं ये किया हूं ताकि मैं आपको बता सकूं कि इस तरह की जो है नहीं चलती है। आप अगर आप दोनों कॉर्नर पे देखें तो थोड़ी सी Green Screen मुड़ी हुई है, अगर आप सेंटर में देखें तो थोड़ी सी आपको जो है बीच में रिंकल्स दिख रहे होंगे, कुछ जो निशान है, कुछ निशान आपको दिख रहे होंगे। ये सब आपको नहीं रखने होते हैं। ये लाइट का भी आपको खासा ध्यान रखना पड़ता है ताकि आप background को आसानी से हटा सके। थोड़ा सा क्लोज मैं कैमरा करूँ तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे रिंकल्स और बेंट नज़र आ रही होगी। ये सब आपको खासा ध्यान रखना पड़ता है। दोनों तरफ से आपको क्लिप लगाने हैं, क्लिप का इस्तेमाल करें और इस Green Screen पर्दे को थोड़ा सा स्ट्रेट रखें, बिल्कुल ही स्ट्रेट रखें। बीच में आ, कहते हैं ना तनी हुई होनी चाहिए आपकी जो Green Screen है, तो बिल्कुल तनी हुई होनी चाहिए। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो से आप कुछ सीख रहे होंगे और इस तरह की टेक्निकल वीडियो सीखने के लिए आप हमारे Computics Lab YouTube technical channel को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.